स्वागत दोस्तों इस नए वीडियो में। इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि एनएफआईआर के हवाले से ये खबर आई है कि अक्टूबर महीने तक तीन परसेंट का डीए मिलने का संभावना है। उसके साथ साथ जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर यानी चार महीने का एरियर भी दिया जाएगा रेलवे कर्मियों सहित केंद्र के कर्मचारियों को। और रेल कर्मियों को अतिरिक्त लाभ के रूप में ये फ़ायदा मिलने की संभावना है कि बोनस भी उन्हें दुर्गा पूजा से पहले दे दिया जाएगा, यानी दशहरा से पहले दे दिया जाएगा। जहां तक बोनस के अमाउंट यानी राशि की बात है, वो seventeen thousand nine hundred fifty one rupees है, जो राशि ही मिलेगी। हालांकि एनएफआईआर ये कह रही है कि हम बढ़े हुए बोनस की मांग करेंगे, ज़्यादा बोनस की मांग करेंगे, सेवेंथ पे कमीशन के हिसाब से बोनस देने की मांग करेंगे, लेकिन खैर ऐसा होने वाला नहीं है। बोनस का कैलकुलेशन वही रहने वाला है, seventeen thousand nine hundred and fifty one rupees. Bonus कैसे कैलकुलेट होता है और कैसे मिलता है seventeen thousand nine hundred and fifty one rupees, ये मैंने पिछले वीडियो में बताया हुआ है प्रॉपरली कि आखिर बोनस इतना ही हमें क्यों दिया जाता है, किस ईयर के बेसिक के हिसाब से दिया जाता है, कैसे कैलकुलेट किया जाता है। खैर वो चाहे तो आप पिछले वीडियो में देख सकते हैं। लेकिन जहाँ तक बात है बोनस के अमाउंट की, तो मेरा तो मानना है कि सत्रह हज़ार नौ सौ इक्यावन रुपये से ज़्यादा आपको इस बार भी नहीं मिलेगा, संतोष उसी से करना है। और रही बात और डीए की, तो डीए तीन परसेंट का अक्टूबर तक मिलने की संभावना है। इस पर कई संगठनों का कहना है कि मिल ही जाएगा सभी केंद्रीय कर्मचारी। इस प्रकार डीए आपका बढ़ के हो जाएगा इकतीस परसेंट। और इसके साथ साथ न्यूज़ में आपको धन वर्षा, बल्ले बल्ले भारी मुनाफा की शुरुआत फिर से हो चुकी है न्यूज़ में। एक दो कटिंग तो मैं भी दिखा रहा हूँ जिसमें आपको भारी धन वर्षा हो रही है, एकदम लक्ष्मी जी आपके घर में ही पधार जाएंगी इस तीन परसेंट के डीए के साथ। तो यही है अभी का एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन डीए के संबंध में। अगर कुछ ऐसा आता है दूसरा तो मैं आगे भी बताने का प्रयास करूंगा। वीडियो अच्छा लगता हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब भी ज़रूर करिए। धन्यवाद।